पी बिसकर्मा पूजा और आज जितिया का नहाना खाना भी है तो मेरी बेटी तेयार हो चुकी है और वो जा रही है अपने साइकल की पूजा करने और यहां देखिया फ्रेंड्स छोटे बड़े कई तरह के साइकल है उस साइड चल जा सिधे तो पूजा कर रही है बड़ा साइकल राजा का है और दो छोटे छोटे साइकल है इसमें लला और पिहू दोनों चलाते हैं तो सब साइकल को इन्होंने सुबह में धोया लला और पिहू ने मिलके आज बहुती काम की है पिहू भी साइकल को साफ की और उसके बाद बलकानी में अब लेखा पीछ पूजा कर रही है और लल्ला और राजा भी नहाने गये हुए है उन्हें भी मैं बोली कि जल्दी से नहा क्या जाओ मगर लगता है कि पूजा लेहीं हो जाएगा प्यूजा लल्ला आने ही वाला है क्यूंकि वह त्यार हो चुका है यहाँ फुल रखो तो देखो लाल फुल अच्छा सब में लगाँ फुल घंटी बजा के वैसे सग्रों फोग लगाँ सब साइकल पार दिखाव लडू को करें लूगाँ अच्छा से बचा रहें कि अगर्वाद के देखाव लूगाँ अगर्वादा लुगाँ अगर्वादिकर्णाय। चलो अच्छा थोड़ा सा उठाओ चलो अच्छा थोड़ा सा उठाओ चड़ा दो कोहीं पर कोई साइकल में अब खड़ा हो जाओ थोड़ा थोड़ा साइकल में छीटो साब चट को छीट दो घंटी बजा दो अब घंटी बजा दो अरे मेंने भी घंटी बजा दिया कोई तो सुनो देखो में घंटी बजा दिया चलो हो गया रखो बढ़ लग दो फिर साइकल पचुके चलो हो गया जी तिया की तैयारी हो रही है आज नहाना खाना है तो हम सब तैयारी कर रहे हैं मैं छत पर आई हुई हूँ और में नहाली हूँ और जो जो भी बना है वो पहले में इन्हें दे देती हूँ चील और सी यार को क्योंकि हम लोग के अहां सुरू से ही जैसा नियम चलता है वो हम कहीं भी रह करना होता है तो आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कोमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आप सब नहीं हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जरूर बतलाईएगा कि आप लोग के तरफ जीतिया कैसे होती हैं आप लोग क्या क्या करते हैं क्यूंकि ये जीतिया बच्चों के लिए किया जाता है तो बहुत अच्छा लगता है और मोसम भी आज अच्छा है, अब कल का मोसम पता नहीं कैसा रहता है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और एक कोमेंट जरूर कीजिएगा, तो फिर मिलते हैं कल, कल में आपको बतलाओंगी कि मैं कल क्या क्या करती हूं, क्या क्या ह आपका है, बाइबाओ